दोस्तो जब भी आपकी bike की petrol खत्म हो जाती है, तो आप petrol pump पर petrol भरवाने चाते हैं और petrol pump पर आपको दो तरह के petrol की सुपिधा दी जाती है दोस्तो लगबख सभी petrol pump अपने पास दो तरह के पेट्रोल रखते हैं एक साधा पैट्रॉल होता है जो हम रोजाना अपनी बाइक में भरवाते हैं जो कि बेहत नॉर्मल पैट्रॉल होता है और दूसरा पैट्रॉल वो पैट्रॉल होता है जिसे कमपणी पावर फ्यूल कहती है आपको बता दे कि हर पैट्रॉलियम कमपनी के पावर फ्यूल का ना होती है अगर बात करें कि अ क्या अंतर होता है तो आपको बता दें कि इन दोनों अवक्टाइ नंबर एक अंतर होता है 1 जबकी प्रमें प्रेमियम पैट्रोल में औक्टाइ नंबर ठोड़े ज़्याद होते light दोस्तो आम तोर पाइव प あांका टरोल में आप्टाई नपर सटयसी से नवासि ची के बीच होते हैं सब्कि कि प्रीबियं पेट्रोल में यह आउक्टाई नंबर इनक्टाई नंबर हました इowers theậpdevam इनक्टैनवे से 93 के बीच होते है दोस्तों इंजन नोकिंग और डेटोनेटिंग एक मेकैनिकल टर्म है अगर आसान सब्दों में कहें तो यह है इंजन से आने वाली टक टक की अवाज को कम कर देता है दोस्तों हाई औक्टाइन वाला फ्यूल उन गाड़ियों के लिए सही माना जाता है जिनमें हाई कम्प्रेसन सिस्टम होता है और जो गाड़ियां इंपोर्टेट होती है बता दे कि यह प्रेमियम पैटरल इंजन की नौकिंग को तो कम करते ही है बलकि इसे होने से भी बचाता है और साथी यह इंजन में किसी भी तरह की गंदगी को जमा होने से बचाता है और इंजन को पूरी पावर के साथ काम करने में मदद करता है दोस्तो अगर आप इसका फाइदा देखना चाहते हैं तो आपको कम से कम 3-4 बार पूरी टंकी प्रीमियम पैट्रोल से भरबानी पड़ेगी क्योंकि इसका असार काफी दीरे दीरे देखने को मिलता है दोस्तो पावर या प्रीमियम पैट्रोल इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि ये एंजिन में किसी भी तरह की गंकी को जमा होने से रोकता है और एंजिन को सालों साल सुचारों रूप से चलाने में मदद करता है तो दोस्तो अब आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि रेगुलर पैट्रोल और पावर पैट्रोल में क्या अंतर होता है उम्मीद करते हूं दोस्तो आपके वीडियो पसंद आगा वीडियो चलागे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूले और अगर आपके कोई सवाल ने सजावे तो कमेंट वक्स में कमेंट करके बता है और थैंक्स वर वाचिंग